किसान साथियों नमस्कार, राम राम। कैसे हैं आप? आशा करते हैं ठीक ही होंगे और ठीक ही रहें, ऐसी हम ईश्वर से कामना करते हैं। किसान साथियों, यदि आप लौकी, तुरई, खीरा की आधुनिक तरीके से खेती करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा। देखिए, हमारे कुछ किसान मित्र इस वीडियो में कुछ कार्य कर रहे हैं और ये बेल ऊपर को चढ़ा रहे हैं, झामा बना हुआ है। आइए आपको करीब से दिखाते हैं ये काय की बेल है, लौकी की है या तुरई की है, आपको करीब से दिखाते हैं। आप वीडियो को अंत तक अवश्य देखते रहिएगा। मेरा नाम है सत्या और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Satya support. किसान मित्रों, लौकी, तुरई, खीरा इत्यादि फसलों की अधिक पैदावार लेने के लिए झामा बनाना भी अति आवश्यक है। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये है काली तुरई का खेत और ये झामा बना हुआ है पूरे खेत में। आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से ये झामा बल्लियों और ये ऊपर आप देख सकते हैं ये प्लास्टिक की डोरी और तार के माध्यम से पूरी तरीके से झामा अच्छी तरीके से बनाया गया है। और ये हमारे भाई बंधु इधर बेल, जो काली तुरई की बेल है, उसको चढ़ाने में लगे हुए हैं और सुतली बांध करके बेल में ऊपर चढ़ा रहे हैं। आप देख सकते हैं नीचे से एकदम बेल ऊपर को चढ़ रही है और भैया बांध भी रहे हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं। तो ये काली तुरई का खेत है और मैं आपको दिखाने की चेष्टा कर रहा हूँ पूरी अच्छी तरीके से, आप देख सकते हैं। अभी तो ये केवल बेल चढ़ाई जा रही है और जब इस पे फल आना स्टार्ट हो जाएंगे तो भी हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। अब भैया से पूछते हैं ये बेल लगभग कितने दिन की हो गई?
एक महीने हो गई।
एक महीने की बेल ये हो चुकी और लगभग पाँच से छः फीट सात फीट तक की इसमें बेल दिखाई दे रही है, क्योंकि ये झामा जो है लगभग सात आठ फीट की ऊंचाई तक बंधा हुआ है। आप अच्छी तरीके से देख सकते हैं, पूरा विधिवत तरीके से ये कार्य हो रहा है, क्योंकि ये जो फसल है काफ़ी लंबे समय तक चलती है। इस तरीके से यदि हमारे किसान भाई करते हैं तो, और इस तरीके से बेल चढ़ाई जाती है, जो तुरई इस पे आती है उस तुरई की शाइनिंग बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि ये जब ऊपर से तुरई आएगी और नीचे को लटकती है तो उसकी तुरई जो फल है उसका फल का साइज भी काफ़ी लंबा हो जाता है और शाइनिंग बहुत अच्छी होती है और नीचे से कोई दाग धब्बा उस पर नहीं लगता है। और बेल नीचे पहुंचती है तो शाइनिंग भी ख़राब होती है और फल भी ख़राब होते हैं। तुरई जो आती है वो सड़न गलन भी आती रहती है, फंगस लग जाता है। तो ये विधिवत तरीके से यदि खेती की जाती है तो तुरई की खेती से किसान भाई काफ़ी अधिक लाभ ले सकते हैं, क्योंकि ये फसल काफ़ी महंगी बिकने वाली फसल है और ये काफ़ी लंबे समय तक इस तरीके से की जाए तो चलती है, क्योंकि ये झामा जो है तार और ये डोरी के माध्यम से बांधा गया है, ये काफ़ी मजबूत होता है और काफ़ी लंबे समय तक चलता है और ये कितना भी बारिश हो फिर भी नहीं गिरता है। तो दोस्तों आप भी इस तरह तुरई की खेती करना चाहें तो झामे के द्वारा ही करें। और ये आप देख सकते हैं बेल नीचे पौड़ रही है और भैया इधर एक एक बेल करके काफ़ी मेहनत से इस पे चढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों ये भी काफ़ी मेहनत का कार्य है और मेहनत जब की जाती है किसी फसल में लाभ भी तभी अधिक मिलता है। तो दोस्तों इसी तरह के हमारे और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और हम आगे आने वाले वीडियो में इसी तरह की जानकारी आपको देने का प्रयास करेंगे। आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।